teen manthric पार्ट 17 ए। प्राणों के डर से कांपते हुए अपने पास आए हुए रेगिस्तानी डाकुओं को देखकर हसन गोरी हंस पड़ा। रेगिस्तानी प्रांतों में व्यापार करने वालों को लूटकर अनेक वर्षों से अपने पेट भरने वाले ये डाकू उसके हाथ में इस प्रकार आसानी से आ जाएंगे, इसकी कल्पना भी हसन गोरी ने कभी नहीं की थी। इस विजय का कारणभूत पद्मपाद था। फिर भी हसन गोरी ने सोचा कि नवाब उसी का सम्मान करेगा। इस कारण से हसन गोरी पद्मपाद से बोला, पद्मपाद, तुम्हारी शक्ति अपूर्व है। इन अत्याचारियों को बंदी बनाने के लिए मैंने अनेक बार प्रयत्न किया, अनेक परेशानियों का सामना किया, परंतु सफलता नहीं मिली। इस कार्य में कई साल लग गए। आज तुम्हारी मदद से यह संभव हो सका है। अब यह रेगिस्तानी प्रदेश व्यापारियों तथा यात्रियों के लिए यात्रा योग्य हो जाएगा। आपकी कृपा के लिए मैं अत्यंत आभारी हूँ। पद्मपाद मुस्कुराकर बोला, मैंने यथाशक्ति तुम्हारी मदद की, मेरा काम समाप्त हुआ। अब इन डाकुओं की सुनवाई करके इन्हें दंड देने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। मैं अपने भेड़ियों और भागों को वापस भेज देता हूँ। जो काम इन्होंने करना था वह कर चुके। यह कहकर दोनों हाथ उठाकर उसने कोई मंत्र पढ़ा। तुरंत भेड़िए व भाग अदृश्य हो गए। पद्मपाद अपनी मुट्ठी में आए कंकड़ों को हसन गोरी व पिंगल को दिखाकर बोला, यही सब भेड़िए और भाग है। यह कहकर उन कंकड़ों को दूर फेंक दिया। हसन गोरी का आदेश पाकर उसके सैनिकों ने सबसे पहले डाकुओं के नेता भैरवनाथ के हाथों में हथकड़ियाँ लगवाई। इसके बाद उसके सारे अनुचरों को रस्सों से बांधवा दिया। इस बीच पद्मपाद ने पिंगल को अलग ले जाकर पूछा, पिंगल, क्या तुम शीघ्र अवंती नगर को लौट जाना चाहते हो? जी हाँ पद्मपाद, मेरे दुष्ट भाइयों ने नाविका के साथ मुझे बेच दिया। इसके बाद मेरी माताजी को भी वे नाना प्रकार से सताते होंगे। इसके पूर्व उन लोगों ने इसी प्रकार किया था। अपनी माता के प्रति भी उनके दिल में ममता या भक्ति नहीं है। पिंगल ने कहा, तुम्हारी इन सारी मुसीबतों का कारण यह है कि तुम भल्लूक केतु को आवाहन करने वाले मंत्र को भूल गए। लो सुनो, मैं फिर वह मंत्र तुम्हें बताता हूँ। इस मंत्र को अच्छी प्रकार याद रखना।
यह कहकर पद्मपाद ने पिंगल को वह मंत्र स्मरण कराया। अपनी कनिष्ठिका की अंगूठी उतारकर पिंगल के हाथ में दे दी। तब कहा, लो, इस अंगूठी की रक्षा सावधानी से करो। जब भी तुम मुझे देखना चाहो तब मन में मेरी याद करके अंगूठी का स्पर्श कर लेना, बस तुरंत तुम्हारे सामने प्रकट हो जाऊंगा। पद्मपाद, मैं तुम्हारी भलाई को कभी नहीं भूल सकता। तुम्हारी सहायता से मैं फिर अपनी माँ को देख पाऊंगा। क्या तुम भी मेरे साथ अवंती नगर तक नहीं आ सकते? तुम्हें देखकर मेरी माँ अत्यंत प्रसन्न हो जाएगी, पिंगल ने कहा। पद्मपाद पिंगल की ओर वात्सल्य भरी दृष्टि से देखकर बोला, पिंगल, मैं भी तुम्हारे उपकार को कैसे भूल सकता हूँ? तुम्हारी सहायता से ही मैं महामाया पर विजय प्राप्त कर सका। इसलिए मैं किसी न किसी दिन तुम्हारे घर अतिथि बनकर आ जाऊंगा और तुम्हारी माँ के दर्शन कर लूँगा। अभी मुझे अनेक कार्यों को निपटाना है, उन सबको करने के लिए मेरे यहाँ रहना आवश्यक है। परंतु सबसे पहले फ़िलहाल इन सार्थवाहों को छोड़कर अकेले ही मुझे तीर्थाटन पर जाना होगा। यह कहकर पिंगल के देखते देखते वह गायब हो गया। पिंगल ने हसन गोरी के पास जाकर बताया कि वह अपने देश को लौट रहा है। उसकी बातें सुनकर हसन आश्चर्य में आ गया और पूछा, पिंगल, यह तुम कैसी बातें करते हो? तुम समझते हो जैसे तुम किसी पड़ोसी गांव में जा रहे हो। जानते हो कि तुम्हारे देश और इस देश के बीच कितने हजार मीलों की दूरी है। क्या इतनी दूरी की यात्रा के लिए कोई ऐसे ही निकल पड़ता है? पिंगल मुस्कुराकर बोला, हसन, तुम्हें मेरी शक्ति एवं सामर्थ्य का पता नहीं है। तुम मेरे साथ सामने दिखने वाली शिला की ओट में आ जाओगे तो तुम्हें मैं एक अद्भुत व्यक्ति के दर्शन कराऊंगा। उसको तुम्हारे सैनिक और रेगिस्तानी डाकुओं का देखना ठीक नहीं है। यह कहकर वह समीप की एक शिला की ओट में चला गया। पिंगल ने अपने मन के भीतर मंत्र का पाठ किया। उस पर भल्लूक केतु प्रत्यक्ष हुआ और उसके सामने घुटने टेक कर बोला, प्रभु, क्या आज्ञा है? आप मुझे अनेक दिनों से भूल ही गए हैं, मुझे एक बार भी याद नहीं किया। भल्लूक केतु का भयंकर रूप देखकर हसन गोरी डर गया। उसके शरीर में कंपकंपी छा गई और जोर से चिल्लाकर वहां से भाग जाने को हुआ। तब पिंगल ने उसका हाथ पकड़कर रोकते हुए कहा, हसन, तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। यह भल्लूक केतु मेरा सेवक है।
क्या यह राक्षस तुम्हारा सेवक है? बड़े विस्मय से हसन ने पूछा। जी हाँ, यह कहकर पिंगल भल्लूक केतु के कंधे पर बैठ गया और बोला, हसन, मैं अब अपने देश को लौट रहा हूँ। भूख प्यास से तड़पते समय तुमने मुझे बचाया। मैं तुम्हारे प्रति सदा कृतज्ञ रहूँगा। तुम्हारी इस भलाई को मैं कभी नहीं भूल सकता। यह बताकर फिर भल्लूक केतु को आज्ञा दी, भल्लूक केतु, मुझे अवंती नगर के मेरे घर पहुंचा दो। भल्लूक केतु जोर से हुंकार करके आसमान में उड़ा। समुद्र, नदियाँ, पहाड़ और जंगल पार करके सूर्योदय तक पिंगल को अवंती नगर में उसके निवास के पास उतार दिया। अपने मकान को जर्जर अवस्था में देखकर पिंगल निश्चेष रह गया।